Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हमारा टॉपिक है अधिगम का स्थानांतरण। हम अधिगम के टॉपिक को कर रहे हैं, तो आपकी सेकंड यूनिट चल रही है जिसमें हम अधिगम के प्रकार, विशेषताएं और अधिगम की संकल्पना, प्रभावित करने वाले कारक, ये सभी हम देख चुके हैं, क्योंकि हमारे एग्जाम के अकॉर्डिंग ये सभी आपसे पूछे जा सकते हैं। आज हमारा टॉपिक जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम पढ़ेंगे अधिगम का स्थानांतरण, यानी कैसे अधिगम, कैसे कोई सीखा गया ज्ञान जो है, पहले का सीखा गया ज्ञान जो है वो ट्रांसफर होता है वर्तमान में। ठीक है, तो कैसा इफेक्ट डालता है, क्या वो नेगेटिव इफेक्ट डालता है, पॉजिटिव इफेक्ट डालता है या नहीं डालता है, तो ये सभी आज हम पढ़ने वाले हैं। चलिए, तो ये खुद आप अपने ऊपर अप्लाई करके भी देखिएगा कि क्या सही है और क्या गलत है। सबसे पहले हम देखते हैं अंडरवुड के अकॉर्डिंग अधिगम का स्थानांतरण क्या होता है। वर्तमान क्रियाओं पर पूर्व की क्रियाओं का प्रभाव ही अधिगम स्थानांतरण है। यानी हम जो अभी काम कर रहे हैं, जो भी क्रिया कर रहे हैं, अगर उन पर पहले की क्रियाओं का प्रभाव पड़ रहा है, यानी हमने पहले जो भी कुछ सीखा हुआ है उसका असर हमारे अभी की क्रियाओं पर पड़ रहा है, तो वही अधिगम का स्थानांतरण है। यानी कि अधिगम जो है वो ट्रांसफर हुआ है। अधिगम क्या क्या हुआ है, स्थानांतरण हुआ है एक स्थान से दूसरी जगह। अब ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है या शून्य है, ये सभी हम देखेंगे। अधिगम के स्थानांतरण को हम तीन टाइप में बांटते हैं, एक तो धनात्मक स्थानांतरण, दूसरा ऋणात्मक स्थानांतरण और तीसरा शून्य स्थानांतरण। धनात्मक स्थानांतरण को हम सकारात्मक स्थानांतरण भी कहते हैं। चलिए सबसे पहले हम इसे देख लेते हैं। जब एक स्थान पर सीखा गया ज्ञान दूसरी जगह काम आए, अब ये कैसे होता है, एग्जाम्पल के माध्यम से देखेंगे। साइकिल चलाने वाला स्कूटी जल्दी सीख जाता है। हम भी कई बार कहते हैं कि यदि आपको स्कूटी या बाइक चलाना सीखनी है तो उससे पहले आपको साइकिल आनी चाहिए। यानी जो व्यक्ति साइकिल चलाना आता है जिसे, वह स्कूटी जल्दी सीख जाता है। यानी एक जगह साइकिल का सीखा गया ज्ञान स्कूटी में काम आ रहा है। ठीक है, तो यही क्या है, धनात्मक स्थानांतरण। इसी को कहते हैं सकारात्मक स्थानांतरण। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं नकारात्मक या ऋणात्मक स्थानांतरण, नेगेटिव ट्रांसफर। जब एक स्थान पर सीखा गया ज्ञान दूसरी जगह पर बाधा उत्पन्न करे। देखिए साइकिल सीखी हमने तो उसके द्वारा हम स्कूटी चलाना सीखे, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि अगर एक स्थान पर सीखा गया ज्ञान दूसरी जगह प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा हो, परेशानी का कारण कर रहा हो, तो ऐसा अधिगम नकारात्मक या ऋणात्मक स्थानांतरण कहलाता है। तो वो कैसे होता है, चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। हिंदी टाइपिंग वाले के सामने इंग्लिश टाइपिंग काम नहीं आती है, बल्कि बाधा उत्पन्न करती है। क्यों? क्योंकि हमें पता होता है कि जो हिंदी टाइपिंग वाला है उसके जो फिंगर है वह कौन-कौन से वर्णों पर पड़ रहे हैं। तो जैसे ही यदि उसको इंग्लिश टाइपिंग करने को दे दी जाए तो वह परेशानी महसूस करता है। ठीक है, तो इससे आपको समझ में आया होगा कि ये क्या हुआ, नकारात्मक स्थानांतरण, क्योंकि इसका जो हिंदी टाइपिंग वाले का है ये इंग्लिश टाइपिंग में क्या हो रही है, बाधा उत्पन्न हो रही है। तो क्या हो रहा है, जब एक स्थान पर सीखा गया ज्ञान दूसरी जगह पर बाधा उत्पन्न करे। नेक्स्ट है शून्य स्थानांतरण, जिसे जीरो ट्रांसफर भी कहते हैं। देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही पता होना चाहिए। जब एक स्थान का सीखा गया ज्ञान वर्तमान में या दूसरी जगह काम आए या ना आए, पूर्व ज्ञान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अभी हमने पहले देखा था कि प्रभाव पड़ रहा था और एक जगह प्रभाव नहीं पड़ रहा था, और अब हम देख रहे हैं शून्य स्थानांतरण में कि प्रभाव पड़े या ना पड़े, इसका पूर्व ज्ञान पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो इससे क्या है कि जब एक स्थान का सीखा गया ज्ञान वर्तमान में या दूसरी जगह काम आए या ना आए, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसे ही अधिगम की अनुपस्थिति भी कहते हैं। जैसे इंजीनियर की एजुकेशन डॉक्टर की एजुकेशन में कोई प्रभाव नहीं डालती है, क्योंकि इंजीनियर की पढ़ाई अलग है, डॉक्टर की पढ़ाई अलग है, तो एक दूसरे पर कोई भी प्रभाव नहीं डाल रही है, ना ही पॉजिटिव ना ही नेगेटिव, दोनों की दिशाएँ ही अलग हैं। चलिए, ये तो थे मुख्य अधिगम के स्थानांतरण, धनात्मक स्थानांतरण, ऋणात्मक स्थानांतरण और शून्य स्थानांतरण। इसके अलावा कुछ अधिगम स्थानांतरण के अन्य प्रकार भी हैं, ये भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इनको भी हम छोड़ नहीं सकते हैं, इनको भी ध्यान देना है आपको। फर्स्ट है पार्श्वीय अंतरण, लेटरल ट्रांसफर, इसे एक पक्षीय अंतरण भी कहते हैं। तो इसका जो ये पर्यायवाची है एक पक्षीय अंतरण, इसे आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा, इसी से आपको बहुत ही क्लियर होगा। एक जगह पर एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान उसी तरह की परिस्थिति दोबारा होने पर जब हम उसी ज्ञान का प्रयोग करते हैं, मतलब कि एक जगह पर हमने कुछ सीखा और उसी तरीके की दोबारा से सिचुएशन आपके सामने आए तो हम पहले सीखे हुए अधिगम जो है उसे काम में ले सकते हैं। कैसे? स्कूल में शिक्षक द्वारा सिखाया गया एडिशन, यानी कि स्कूल में शिक्षक ने जोड़ करना सिखाया, ठीक है, जोड़ना सिखाया बच्चे को, तो बच्चा घर में आकर जो चॉकलेट की गिनती करना सीख गया है, ठीक है। अब टीचर ने सिखाया उसको कहाँ, स्कूल में, तो वहाँ पर कंडीशन अलग थी, वहाँ पर स्थिति अलग थी, लेकिन घर में आकर अगर उसने चॉकलेट गिनना सीख लिया है तो यहाँ पर स्थिति अलग है। तो एक परिस्थिति का सीखा गया ज्ञान उसी तरह की अगर कोई परिस्थिति मिल जाए तो वहाँ काम आ जाए। इसको कहते हैं एक पक्षीय अंतरण या पार्श्वीय अंतरण।
नेक्स्ट है अन्य प्रकारों में अनुलंब अंतरण या लंबात्मक अधिगम स्थानांतरण, जिसे द्विपक्षीय अंतरण कहते हैं। पहले तो एक जैसी कंडीशन आ रही थी, गैने ने इस तरह के अंतरण को सीढ़ी पर ऊपर की ओर चढ़ने के समान की प्रक्रिया माना है। कैसे? अब यहाँ एक क्वेश्चन आपका बन जाता है कि गैने ने कौन से अधिगम स्थानांतरण को सीढ़ी पर ऊपर चढ़ने के समान की प्रक्रिया माना है? तो आपका आंसर होगा अनुलंब अंतरण या लंबात्मक अधिगम स्थानांतरण। इसका एग्जाम्पल देखिए, किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करने पर मान जीरो ही आता है, क्योंकि यहाँ बच्चे का कंसेप्ट क्लियर है। देखिए, उसको कितना भी लंबा सीढ़ी के समान उसको कितना भी लंबा अगर कोई सम कोई भी सवाल दे दिया जाए इस तरीके का और उसको जीरो से मल्टीप्लाई करना है तो उसे पता है आंसर जो है वो जीरो ही आएगा। ठीक है, तो एक पक्ष का जो ज्ञान है वो दूसरी जगह आ रहा है। तो यहाँ पर अगर जीरो से कितनी भी बार उसको मल्टीप्लाई करने को कोई भी नंबर दे दिया जाए तो वो आंसर जीरो ही करेगा। इसमें सीखने के कौशल का अंतरण उच्च स्तर के कौशल को सीखने में भी होता है। नेक्स्ट है अनुक्रमिक अंतरण या अधिगम स्थानांतरण, सिक्वेंशियल ट्रांसफर। अब ये क्या होता है? अनुक्रमिक यानी कि क्रम से। एग्जाम्पल देखिए, बालक को भाग सिखाने के लिए पहले उसको क्या सिखाएंगे? जोड़ सिखाएंगे यानी एडिशन, उसके बाद उसे घटाना सिखाएंगे सब्सट्रैक्शन, उसके बाद उसे गुणा सिखाएंगे और उसके बाद उसे भाग या डिवाइड करना सिखाएंगे। तो ये क्या है? अनु, अनुक्रमिक अंतरण अधिगम स्थानांतरण। यहाँ जो अधिगम है, जो सीखना है, वो ट्रांसफर कैसे हो रहा है? अगर एडिशन सिखा रहे हैं तो एडिशन वाला जो है सब्सट्रैक्शन माइनस करना सीख जाता है। जब एडिशन और सब्सट्रैक्शन आ गए हैं तो वो गुणा करना भी सीखेगा, गुणा वाला भाग करना भी सीखेगा। अगर आप शुरुआत में ही उसे गुणा करना सिखा देंगे तो वह नहीं सीख पाएगा। ठीक है, तो ये क्या है? एक क्रमिक अंतरण है, ये एक क्रम से ट्रांसफर हो रहा है अधिगम का। फोर्थ नंबर पर है समस्तर अंतरण अधिगम स्थानांतरण, हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर। इस अंतरण में सीखे गए कौशल का अंतरण समान स्तरीय कौशल को सीखने में होता है। सम स्तर यानी कि समान लेवल वाले, यानी एक अगर आप कोई एक कौशल में दक्ष हैं तो उसके जैसे ही अगर समान स्तर वाले कौशल सामने आते हैं तो वहां पर भी सीखना जो है वो चालू रहता है, वहां पर अधिगम जो स्थानांतरण हो जाता है। कैसे? अगर कोई खेती का टॉपिक है वो सीखना है तो जरूरी नहीं है कि हमें वो एक ही सब्जेक्ट में मिले। इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं वहां पर हमें खेती के बारे में पता लगता है, ज्योग्राफी में पता लगता है, हिस्ट्री में हम अगर सिंधु घाटी सभ्यता के समय कौन से वहाँ खेती में कौन कौन से फसल होती थी, ठीक है, वैदिक सभ्यता में कौन सी होती थी, ये हम पढ़ते हैं। एग्रीकल्चर सब्जेक्ट में तो हम ये सीखते ही हैं। तो एक जगह का टॉपिक देखिए कितने सारी शाखाओं में काम में आ रहा है। तो ये क्या कर रहा है, एक दूसरे को मदद कर रहा है। ये सभी समान लेवल के अधिगम हैं जो कि ट्रांसफर हो रहे हैं। इस अंतरण में सीखे गए कौशल का अंतरण समान स्तरीय कौशल को सीखने में होता है। द्विपार्श्वीय अंतरण या क्रॉस शिक्षा, क्रॉस एजुकेशन। जब शरीर के बाएं अंग से सीखे गए कौशल का अंतरण ऑटोमेटिकली दाएं अंग से सीखने पर होता है। अब ये कैसे होता है? मान लीजिए कि किसी भी व्यक्ति का एक्सीडेंट में उसका एक हाथ जो है वो फ्रैक्चर हो जाता है, कोई भी परेशानी हो जाती है, तो अगर उसके सामने परिस्थिति आ रही है कि उसको भाई खाना खाना है, उसको कुछ लिखना है, तो ऑटोमेटिकली उसका जो दूसरा अंग है, दूसरा हाथ जो है वो काम करने लगता है। ठीक है, तो ये क्या हुआ, अधिगम का स्थानांतरण हुआ। एक हाथ ने जो कुछ सीखा हुआ था वो बुरी परिस्थिति में भी काम आ रहा है दूसरी, दूसरे हाथ में। ठीक है, ये क्या है, द्विपार्श्वीय अंतरण यानी क्रॉस शिक्षा, क्रॉस एजुकेशन। तो आज हमने तीन अधिगम के मुख्य स्थानांतरण, तीन अधिगम स्थानांतरण वो हमने देखे और पांच अन्य अधिगम स्थानांतरण को देखा। तो ये बहुत अच्छे से आपको करने हैं क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आते हैं और आगे भी आ सकते हैं। केवल आपके ही एग्जाम में नहीं बल्कि टीचिंग के कोई भी एग्जाम में ये टॉपिक जो है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहते हैं। चलिए इसी तरीके से हम बढ़ते रहेंगे, नेक्स्ट क्लास करेंगे नेक्स्ट डे। Thank you.